पैर में लगी गोली ने गोविंदा को भले ही उनके पैरों पर खड़े होने लायक नहीं छोड़ा, लेकिन उनके पैर से निकलने वाली 9 एमएम की गोली ने कई सवाल जरूर खड़े कर दिए हैं। दिव्या भारती, जिया खान, श्रीदेवी और सुशांत सिंह राजपूत फिल्म इंडस्ट्री के कुछ ऐसे नाम हैं जिनकी डेथ को मिस्टीरियस डेथ इन बॉलीवुड का टैग दिया गया है। क्या गोविंदा इस टैग लिस्ट में शामिल होने वाला अगला नाम हो सकते थे? कैसे गोविंदा के पैर से निकलने वाली 9 एमएम की गोली ने उनकी मिसफायर वाली कहानी को झुटला दिया? क्या गोविंदा इस कहानी को सुनाकर किसी को बचाना चाहते थे? क्या वो टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो गोविंदा के साथ घटी इस घटना पर शक पैदा करते हैं? कितनी सच्चाई है गोविंदा के दावों में और क्यों हजम नहीं कर पा रही मुंबई पुलिस उनकी इस कहानी को? किस्सा में आज बात इसी पर। नाइन्टीज के सुपरस्टार गोविंदा, जिन्हें महज 21 साल की उम्र में 75 फिल्मों के लिए साइन किया गया था, हालांकि एक साथ इतनी सारी फिल्में साइन करने के बाद उन्हें समय के अभाव के चलते कुछ फिल्मों को छोड़ना भी पड़ा। लेकिन फिर एक वो दौर आया जब बॉलीवुड में मैचो लुक और बॉडी शो ऑफ का चलन शुरू हो गया, जिसके बाद उन्हें काम मिलना बंद हो गया। लेकिन अपने स्टारडम को मेंटेन रखने के लिए उन्होंने मीडिया को दिए कई इंटरव्यूज में इस बात का दावा किया कि उनके पास काम की कोई कमी नहीं है। बड़े-बड़े फिल्म डायरेक्टर्स उन्हें अपनी फिल्म के लिए अप्रोच करते हैं, लेकिन वो उस तरह की फिल्में करना नहीं चाहते जिसमें देवदास, गदर और दुनिया की सबसे बेहतरीन फिल्मों में शुमार हॉलीवुड फिल्म अवतार तक का नाम शामिल था। उनकी इन्हीं स्टेटमेंट्स को लेकर लोगों ने उन्हें ट्रोल भी किया और उनके अपने करीबियों ने उन्हें मानसिक बीमारी तक का शिकार बता दिया और अब उनको गोली लगने वाली घटना को भी इसी मानसिक विकार से जोड़कर देखा जा रहा है। गोविंदा के मुताबिक 1 अक्टूबर की सुबह लगभग चार बजकर पैंतालीस मिनट पर जब उन्हें गोली लगी तो वो अपनी लोडेड लाइसेंस गन को अपने ब्रीफकेस से निकालकर उसकी सफाई करके उसे अपनी अलमीरा में रख रहे थे। अलमीरा में रखते वक्त गन उनके हाथ से नीचे गिरी, जिसके बाद मिसफायर हो गया और गोली उनके पैर में लग गई।
सवेरे का टाइम था, पाँच पौने पाँच बजे, और उस टाइम पे वो गिरी और चल पड़ी। तो मुझे ऐसा लगा कि कुछ ऐसा झटका तो लगा कि क्या हुआ। मैंने देखा तो पूरा फव्वारा निकल रहा था बाहर।
मीडिया में बताया गया कि जब ये हादसा हुआ तो वो उस वक्त घर में अकेले थे। इस घटना के बाद उन्होंने सबसे पहले अपने भाई को फोन किया।
मुझे फोन आया कि पप्पू भैया तुरंत आप आइए, ऐसे ऐसे हो गया है मतलब। तो मैं तुरंत अब इतना नहीं मुझे याद, पाँच, पाँच बजे करीब किया होगा।
कितने बजे आपको कॉल किया उन्होंने? तो, तब तक वो घर पर ही थे, तब इलाज कराने?
फ्लाइट पकड़ने के लिए निकल रहे थे ना।
अच्छा, गोली लगने के बाद सबसे पहले आपको कॉल किया?
तभी। जी हाँ, इमीडिएटली मुझे कॉल किया।
जिस वक्त उनको इलाज के लिए अंधेरी में स्थित एक हॉस्पिटल में लाया गया, उस वक्त उनकी बेटी टीना आहूजा उनके साथ थी। इसी सुबह उन्हें 6 बजे कोलकाता की फ्लाइट पकड़नी थी, जहां उन्हें एक इवेंट में शामिल होना था। इस पूरे इंसिडेंट्स की कहानी लोगों को तो सच लगी, लेकिन मुंबई पुलिस जो इस पूरे केस की जांच कर रही है वो इस कहानी से संतुष्ट नहीं है। पुलिस के मुताबिक इस कहानी में कई अनसुलझे सवाल हैं, जैसे कि गोविंदा पिछले 20 साल से अपनी लाइसेंस गन को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उन्हें गन इस्तेमाल करने की बेसिक जानकारी ज़रूर होगी, इसलिए उन्हें ये पता होगा कि लोडेड गन को कभी साफ नहीं किया जाता। लेकिन अगर उनकी इस बात पर विश्वास कर भी लिया जाए तो नीचे गिरने पर गन से फायर नहीं होगा, क्योंकि गन में सेफ्टी लॉक होता है। सेफ्टी लॉक खुला होने पर भी ट्रिगर पर ट्रिगर गार्ड ऐसी किसी सिचुएशन में फायर होने से बचाता है। गोविंदा के मुताबिक गन का सेफ्टी लॉक टूटा हुआ था, इसलिए गोली चल गई। लेकिन ये बात खुद में एक मजाक लगती है कि 20 साल से गन को इस्तेमाल करने वाला कोई इंसान इतना केयरलेस कैसे हो सकता है कि वो सेफ्टी लॉक टूटी हुई फुली लोडेड गन की सफाई बिना किसी सेफ्टी के करना शुरू कर दे। इसके अलावा गन के नीचे गिरने की पोजीशन और पैर में लगने वाली गोली का एंगल भी पुलिस की समझ के बाहर है। इतनी नजदीक से गोली लगने पर भी गोली का शरीर के अंदर ही फंसा रह जाना, ये बात सुनने में भी थोड़ी अजीब लगती है।
सब ईश्वर की कृपा रही है कि उनको जो चोट लगी, जो गोली लगी, वो गोली बॉडी तो छेदा उसने, लेकिन हड्डी को नहीं जो है जाके लगा।
इसके अलावा अगर गोविंदा घर से बाहर जा रहे थे और वो अपनी गन को इस्तेमाल नहीं करने वाले थे तो ऐसी सिचुएशन में गन को कभी भी लोड करके नहीं रखा जाता, तो उन्हें लोडेड गन को अलमारी में रखने की क्यों सूझी? इस पूरी कहानी का सबसे बड़ा सवाल ये है कि गोविंदा के पास जो गन है वो .32 बोर की है और उनके पैर से जो गोली निकाली गई है वो 9 एम एम की है। प्रोफेशनल्स का मानना है कि .32 बोर की गन में 9 एम एम की गोली नहीं आ सकती, तो क्या गोली किसी और गन से चलाई गई थी? क्या गोविंदा अपनी लाइसेंस गन के अलावा कोई और गन भी कैरी करते हैं? क्या गोली चलाने वाला उन्हीं का कोई फैमिली मेंबर था जिसे बचाने की कोशिश की जा रही है? ये सब तमाम सवाल अब गोविंदा के फैंस के दिमाग में भी घूमने लगे हैं और इन्हीं सवालों के जवाब के लिए मुंबई पुलिस के अधिकारियों द्वारा सम्मन जारी करके गोविंदा को दोबारा से पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपसे जल्द मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep watching Moongfali Talkies and don't forget to share, like, subscribe to our channel.